आज मैं आपको फिश बनाना बता रहे हूं मगर उससे सबसे पहले आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें और इसको लाइक करें चलें फिर चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ सबसे पहले मैंने फिश लीती और इसको अची तरह से पानी से दूह लिया था आप चाहें तो सेर्कर डाल के दूह सकते वर समें अब साधा पानी से भी दो सकते हैं उसके बाद मैंने इसमें सिफ फिश मसाला लगाया था और थोड़ा सा द्रगलसन का पेस्ट लगाया था और इसको फिर मैंने फ्राइ कर लिया था फ्राइ करके यह कुछ इस शेप शकल में है आप जह हम चिकन फिश बाइस बनाने के लिए जो हमें चीजे चाहेंगे हैं उसमें है यह एक टी स्पून राइड चिल्ली पाॉडर यानि के लाल मिर्च पिसा हुआ धनिया एक चमच यानि वन टी स्पून यह मैंने थोड़ा सा फिश मसाला लिया है वन टी स्पून हजब साइखा अपनी नमट लेना है अधर लगलसन क हमें और पेस्ड फैने ने 1 टी स्पून लिया है यह मैंने जर्दे का रंग घूल के रखा है एक घ्टी मैंने प्याद के लिएए और यह थोड़ा सा गरम मसाला प्रवाइब अधा कब मैंने ड़ी लिया है और अधा कब मैंने ओई लिया है और यह बॉयल राईस लिए मैंने आधा किलो ठीक है यह बॉयल करके राईस को अपर साथ रख it अब आते हैं इसको पकाने कि तड़ा पेहन चूले पे चढ़ा दिया है जो हमारा गर्म हो चुका है अब हम इसमें ऑईल डाल रहे हैं जो मैंने हाफ कब आपको बताया था इसके साथ ही मैं इसमें प्याज एट कर रही हूं और यह गरम साला अब हम प्यास को लाल करेंगे प्यास लाल मुगे है अब हम इसमें डालेंगे अब दिरक लिस्टन का पेस्ट लाल मिच्च पाउडर धनिया पाउडर और ये फिश मसाल हम इसमें नमक डालेंगे अम इसमें टमाटर का स्टमाल नहीं कर रहे हैं हम इसमें दही का स्टमाल कर रहे हैं आप चाहें तो इसमें टमाटर भी डाल सकती हैं ये हमार मसाला तैयार है अब हम इसमें चावल अट करने हैं हम इसमें चावल डाल दिया है अब हम इसमें तोड़ा पाली अट करेंगे बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही कम टाइम में ये आपको फिश बिरानी फिश राइस जहें आप इसको ट्राइज जरूर कीजिएगा बहुत मज़े के होते हैं है अब इसको बें पर लगा रहे हैं यह मैंने इसमें दरदेकर अट कर दिया है हमारे फिश राइस रेड़ी है अब मैं इसको सर्फ करूंगी हमारे फिश राइस रेड़ी है और इसको दरूर टेस्किजिए गाइगाश्या को सब्सक्राइब करिएगा लाइक किएगा शेयर करिएगा थैंक यू बर्म